नमस्कार मित्रों, जय मां भवानी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel GURUDEV ASTROLOGY में। तो Tula rashi वालों, दोस्तों, देवउठनी ग्यारस के दिन कुत्ते को खिला देना, यह एक छोटी सी चीज आपकी सात जन्मों की गरीबी दूर हो जाएगी। जितना पैसा चाहिए उतना पैसा मिलेगा। आपकी सात पुश्तें बैठे बैठे धन खाएंगी। दोस्तों, फिर चाहे कर्ज की समस्या हो या फिर धन की, या फिर घर परिवार की, या शादी की समस्या हो, विवाह की समस्या हो, सारी समस्याओं से तुरंत छुटकारा मिल जाएगा। बस कुत्ते को खिला देना यह एक छोटी सी चीज। क्योंकि दोस्तों, इस देवउठनी ग्यारस पर यह दो ग्रह जिसमें राहु के साथ शनि मिलकर आपको मालामाल बनाने वाले हैं। जी हां, देवउठनी ग्यारस के दिन इन दोनों ग्रहों का महासंयोग बन रहा है। आप सभी जानते हैं कि साल की सबसे बड़ी ग्यारस होती है देवउठनी ग्यारस, और हमारे धर्म में इस ग्यारस का बहुत बड़ा महत्व है। दोस्तों, माना जाता है कि भगवान विष्णु योग निद्रा से जाग उठते हैं और मांगलिक कार्यों की आज से ही शुरुआत हो जाती है। इस दिन दोस्तों तुलसी विवाह भी किया जाता है, आप सभी जानते हैं। और ऐसे में अगर आप कुत्ते को एक छोटी सी चीज खिला देते हैं तो माता लक्ष्मी की खूब कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी। कुबेर देव के भंडार खुल जाएंगे आपके लिए। दोस्तों, सालों से आप जो गरीबी भोग रहे हैं, जो कंगाली आपके जीवन में चल रही है, लाख मेहनत करने पर भी आपको कुछ हासिल नहीं हो रहा है, तो दोस्तों चिंता ना करें, आपकी किस्मत जाग उठेगी। बस आपको आज के दिन कुत्ते को यह एक छोटी सी चीज खिला देनी है, क्योंकि दोस्तों यह समय वापस लौटकर नहीं आएगा, यह दिन वापस लौटकर नहीं आएगा, इस बात का ध्यान रखना। साल में केवल एक बार यह समय आता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। इसलिए दोस्तों इसे ऐसे ही गंवाने की भूल बिल्कुल भी मत करिएगा। दोस्तों, यह ग्यारस से कार्तिक माह की, जी हां, और इस ग्यारस के बाद से ही, जी हां, देवउठनी ग्यारस के बाद से ही शादी ब्याह और मांगलिक कार्यों की शुरुआत हो जाती है। अगर इस दिन आप कुत्ते को केवल यह छोटी सी चीज खिला देते हैं तो वह बहुत ही ज्यादा प्रसन्न हो जाएंगे। कौन होंगे? साक्षात भगवान विष्णु। जी हां दोस्तों, साथ ही जिस व्यक्ति के ऊपर भगवान विष्णु की कृपा पड़ जाए तो दोस्तों माता लक्ष्मी तो यूं ही प्रसन्न हो जाती है। फिर साथ ही कुबेर देव यूं ही भंडार भर देते हैं उस व्यक्ति का। तो दोस्तों, समय वापस दोहरा रहा है और इस समय में जो दो ग्रह खास संयोग बना रहे हैं उसका फायदा आपको उठा लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आप दोस्तों यह खास उपाय करते हैं तो यकीन मानिए आपके घर में जितनी भी समस्या है सभी से आपको छुटकारा मिलेगा। फिर चाहे आर्थिक तंगी हो या घर परिवार की समस्या हो या आपका विवाह नहीं हो रहा हो, आपको आपका प्रेम नहीं मिल पा रहा हो, सभी समस्याओं से निजात मिलेगा। दोस्तों दोस्तों 12 नवंबर को देवउठनी एकादशी है और आपको मैं बता दूं, आप किसी भी समय इस दिन किसी भी समय किसी भी कुत्ते को यह चीज खिला सकते हैं।
दोस्तों, कोई नियम नहीं है, बस केवल आपको यह छोटी सी चीज कुत्ते को खिला देनी है, बस चुपके से खिलाएगा। जी हां, किसी को बताना नहीं है, किसी को दिखाना नहीं है। जी हां, जब आप यह उपाय करें तो किसी को दिखाई भी नहीं और किसी को बताई भी नहीं। बताने जाओगे तो फिर आपका कम नहीं होगा, कोई देख लेगा तो दोस्तों फिर उसकी नजर लग सकती है, इसलिए किसी को बताना भी नहीं है और किसी को जानबूझकर दिखाना भी नहीं है। दोस्तों, चुपके से यह काम करना है आपको। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि आखिर वह कौन सी छोटी सी चीज है, आपको मैं बता देता हूं, लेकिन उससे पहले इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। देखिए, वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है और देवउठनी ग्यारस की यह सबसे महत्वपूर्ण वीडियो होने वाली है, तो कृपया करके इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें। इतनी जरूरी वीडियो आप लोगों के लिए बनाई है, आपकी जिंदगी को बदलने के लिए यह वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, तो कृपया करके वीडियो को लाइक कर दीजिए और नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन सच्ची श्रद्धा से अवश्य लिखिएगा जय लक्ष्मी माता। जी हां दोस्तों, जो भी व्यक्ति जय लक्ष्मी माता लिखेगा, माता रानी उसके घर खुद चलकर जाएगी और उसके घर में खूब धन धान्य की वर्षा करेगी। दोस्तों, तो अभी के अभी जाए और लिख दे जय लक्ष्मी माता। आइए दोस्तों, जानते हैं कि आखिर वह कौन सी चीज है जो कुत्ते को खिला देनी है, जिससे आपकी जिंदगी में धन दौलत से लेकर विवाह हो या फिर बाकी सारी समस्याएं, सभी से आपको छुटकारा मिले। दोस्तों, कुत्ते का उपाय तो मैं बताऊंगा ही बताऊंगा, लेकिन उससे पहले कुछ अनमोल, जी हां, कुछ अनमोल, कुछ अमूल्य आपको उपाय बता रहा हूं एकादशी के। जी हां, देवउठनी ग्यारस के कुछ अनमोल उपाय बता रहा हूं। जब आप यह करेंगे तो यकीन मानना आपके जीवन में जो समस्या है आप जीवन भर से भोग रहे हैं, वह आप दोस्तों हमेशा हमेशा के लिए त्याग देंगे। दोस्तों, सबसे पहले आपको मैं बता दूं कि आज के दिन तुलसी जी के पौधे में, जी हां, आज तुलसी माता के पौधे में लाल धागा अवश्य श्री बांधना। जी हां दोस्तों, इसका बहुत बड़ा महत्व है। लाल धागा आपको अवश्य बांधना चाहिए। आप चाहे तो कलावा बांध सकते हैं। दोस्तों, साथ ही तुलसी में, जी हां दोस्तों, तुलसी में सिंदूर और श्रृंगार का सामान अर्पण करना चाहिए। तुलसी माता जी को श्रृंगार का सामान अर्पित करिएगा और हो सके तो तुलसी जी और शालिग्राम भगवान का आज के दिन विवाह भी जरूर करवाइए। ऐसा अगर आप करते हैं तो आपके ऊपर दोस्तों भगवान शालिग्राम की तो कृपा रहेगी ही रहेगी, साथ ही भगवान विष्णु इतने प्रसन्न होंगे कि आपकी जिंदगी हमेशा हमेशा के लिए बदल जाएगी। दोस्तों, आप जब जब अपने घर से बाहर निकलेंगे तब तब आपकी रक्षा स्वयं भगवान विष्णु जी करेंगे। आपको मैं बता दूं, देवउठनी एकादशी के दिन केवल यह उपाय कर लेंगे तो आपको बहुत चीजों से राहत मिल जाएगी। देवउठनी एकादशी के दिन दोस्तों दूध में, जी हां, दूध में थोड़ी सी चीनी मिलाएगा, दूध में थोड़ी सी चीनी और थोड़ा सा गुड़ मिलाइएगा और आपको दूध में गुड़ और चीनी मिलाकर किसी भी कुत्ते को पिला दीजिए।
जी हां दोस्तों, किसी भी कुत्ते को पिला देना है आपको आपकी समस्या। याद कर लीजिएगा मन ही मन। आप अपनी समस्या याद कर लें और उस दूध को अपने हाथ में पकड़ लें और अपनी समस्या याद कर लें। जो भी आपकी समस्या है, मान लीजिए आपके ऊपर कर्ज बहुत है, तो उस दूध को अपने दोनों हाथों में पकड़ लें और मन ही मन अपनी समस्या दोहरा लें और भगवान विष्णु का ध्यान कर लें। और फिर वह जो लौटा है दूध का, वह दूध किसी भी कुत्ते को पिला दें। यह उपाय जब आप करेंगे तो यकीन मानिए आपकी हर समस्या दूर हो जाएगी। माता लक्ष्मी के साथ भगवान विष्णु आपकी हर समस्या को दूर करेंगे। फिर चाहे कोई बीमारी हो, फिर चाहे धन दौलत की कमी हो, कर्ज हो, जो भी आपकी समस्या है वह बोलकर दोस्तों वह दूध आप किसी भी कुत्ते को पिला दीजिएगा। यकीन मानिए आज के दिन मान्यता है कि यह उपाय जब आप करेंगे तो भगवान विष्णु के साथ लक्ष्मी माता भी आपकी खूब दोस्तों जल्दी सुन लेगी तो अवश्य रूप से करिएगा। वीडियो अभी पूरी नहीं हुई है, यह तो बस एक छोटा सा उपाय बताया था। जो महत्वपूर्ण उपाय मैं बताने जा रहा हूं उसको सुनना बहुत जरूरी है, क्योंकि इस उपाय को कर लिया तो यकीन मानिए पूरी जिंदगी दोस्तों मेहनत के बिना ही धन मिलेगा। जी हां, कई लोग होते हैं जो कम मेहनत में ही लाखों करोड़ों रुपया कमा लेते हैं। आखिर कैसे? क्योंकि उनके ऊपर साक्षात माता लक्ष्मी की दोस्तों कृपा होती है, साक्षात माता लक्ष्मी की कृपा होती है। उस व्यक्ति का भाग्य चमकदार होता है, उस व्यक्ति की किस्मत सुनहरे अक्षरों से लिखी गई होती है। तभी तो वह व्यक्ति कम मेहनत में ही इतना कमा लेता है। हमेशा उसके ऊपर कृपा बनी रहती है भगवान की। तो दोस्तों आपके ऊपर क्यों नहीं रहती है? आप तो दिन रात मेहनत कर रहे हैं, दिन रात अपने सपनों को पूरा करने के लिए, अपने परिवार की रोजी रोटी के लिए दोस्तों हर संभव प्रयास कर रहे हैं। फिर आपके साथ ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि दोस्तों आपकी किस्मत आपका साथ नहीं देती है, भाग्य तो आपका कभी साथ देता ही नहीं है। रही बात माता लक्ष्मी की, तो वह तो बार बार आपसे रूठ जाती है। क्यों? क्योंकि आपकी ही कुछ गलतियां होती है। और दोस्तों आपको मैं बता दूं कि अगर आप यह उपाय करते हैं तो आपकी जो रूठी हुई लक्ष्मी है वह प्रसन्न हो जाएगी, हमेशा आपके घर में ही स्थिर रहेगी। तो यह उपाय जरूर करना जो मैं अब आपको बताऊं। दोस्तों आगे बढ़े उससे पहले आपको सावधान भी करना जरूरी है। दोस्तों आप लोग हर साल देवउठनी ग्यारस पर कुछ गलत चीजें कर जाते हैं। जी हां, अनजाने में कुछ गलतियां कर जाते हैं जिससे आपकी जिंदगी में माता लक्ष्मी की कृपा आने के बजाय और चली जाती है। माता लक्ष्मी प्रसन्न होने के बजाय और रूठ जाती है आपसे, क्योंकि आप अनजान होते हैं और आप दोस्तों, अनजाने में यह कुछ गलतियां कर जाते हैं। आज मैं आपको वह गलतियां भी बता रहा हूं ताकि आप देवउठनी ग्यारस पर यह कुछ गलतियां ना करें, ताकि आपकी माता लक्ष्मी प्रसन्न हो, बल्कि आपसे नाराज ना हो। तो दोस्तों, बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, अगर लाख आप उपाय भी कर लेंगे जो मैं बताऊंगा, लाख आप दोस्तों पूजा पाठ कर लेंगे, लेकिन अगर कुछ गलतियां कर देंगे तो सब व्यर्थ चला जाएगा। इसलिए कुछ गलतियां नहीं करनी है आपको। देखिए दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि आज का दिन बहुत ही पावन है, बहुत ही पवित्र है। इसको लेकर बहुत ही मान्यता है इस दिन का। दोस्तों, इंतजार सभी लोग सालों से करते हैं। दोस्तों, कुछ चीज की मनाही है, कुछ चीज के नियम हैं, कुछ कायदे हैं जिनको अपनाना जरूरी है, वरना दोस्तों चीजें उल्टी हो जाती हैं और एक बार चीजें उल्टी हो जाती है तो फिर सही नहीं होती है। भगवान कृपा करना छोड़ दे तो फिर भगवान को प्रसन्न करता। जी हां, भगवान को प्रसन्नता बहुत मुश्किल से मिल पाती है, इस बात का ध्यान रखना। तो दोस्तों, गलतियां ना हो, पिछले समय आपने जो गलतियां करी कर दी, लेकिन अब ना करें आज के दिन दोस्तों, भूल कर भी मांसाहारी भोजन ना करें, इस बात का ध्यान रख लेना। ना ही शराब पीना है, ना ही मांसाहारी भोजन करना है, ना ही लहसुन प्याज का घर में भोजन बनाना है, इस बात का ध्यान रख लेना और यह गलतियां ना हो। दोस्तों, घर में सभी लोग इस नियम कायदे का पालन करेगा, क्योंकि आज का दिन बहुत ही पवित्र है। आज के दिन आप चाहे तो फलाहारी भोजन करें, आप चाहे तो दोस्तों उपवास रख सकते हैं, लेकिन इन चीजों का सेवन बिल्कुल भी ना करें। अगले दिन दोस्तों ध्यान रखिएगा, अगला चीज मैं आपको बता रहा हूं, चावल का सेवन भी आज नहीं करना चाहिए। जी हां दोस्तों, आज के दिन चावल का सेवन भी बिल्कुल नहीं करना चाहिए। यह सारे चीज दोस्तों गलत पदार्थों में आती है, खासकर कि एकादशी वाले दिन। तो आज के दिन चावल का सेवन नहीं करना चाहिए। और आज के दिन अगर आपको तुलसी के पत्ते चाहिए तो पहले ही तोड़ लेना। आज के दिन तुलसी के पत्ते तोड़ते नहीं हैं, पहले ही एक दिन पहले तोड़कर रख लेना। साथ ही घर परिवार में दोस्तों बिल्कुल अच्छा माहौल रखिए, क्योंकि आज का दिन दोस्तों तुलसी माता और भगवान शालिग्राम का दोस्तों विवाह होता है, उत्सव का दिन होता है। दोस्तों आज का इसलिए कोशिश करें कि घर में माहौल बिल्कुल अच्छा रहे, बिल्कुल भी लड़ाई झगड़ा ना हो, झगड़ों का नामो निशान घर में नहीं होना चाहिए। जिस घर में आज के दिन भी कलह होता है, किसी चीज को लेकर तू तू मैं मैं होती है, तो उस घर में दोस्तों माता लक्ष्मी प्रवेश नहीं करती है। और अगर माता लक्ष्मी आपके घर में है तो फिर हमेशा हमेशा के लिए आपका घर छोड़कर भी चली जाती है और बल्कि श्राप देकर चली जाती है। इसलिए आज के दिन झगड़ा झंझट नहीं होना चाहिए। घर में साफ सफाई का ध्यान रखिएगा और पूजा पाठ अवश्य रूप से करिएगा। इतनी बातों का तो ध्यान आपको रखना ही चाहिए। साथ ही दोस्तों, एकादशी के दिन बालों को भी नहीं धोना चाहिए। खास करके महिलाएं कान खोलकर सुन ले कि आज के दिन अपने बालों को बिल्कुल भी मत धोइएगा। इस बात का ध्यान रखिएगा, वरना जो महिला एकादशी वाले दिन अपने बाल धोती है उसका पति हमेशा कर्ज में रहता है। दोस्तों, इसलिए ध्यान रखिएगा।
महिलाएं आज के दिन बिल्कुल भी यह कार्य मत करिएगा। और आज के दिन झूठ बोलना, अपमानजनक भाषा का प्रयोग करना, गाली गलौज करना, दोस्तों आपको सात जन्म के पाप दे सकता है। दोस्तों इन पाप का बोझ सात जन्मों तक भुगतना पड़ता है, इसलिए कोशिश करिएगा कि आज के दिन मुंह से केवल अच्छे वचन निकले, भगवान का नाम निकले, राधे राधे निकले आपके मुंह से, और गलत वाणी आप ना बोले। और आज के दिन अगर किसी एक भी गरीब की आपने मदद कर दी, जी हां, किसी भी एक गरीब की मदद कर दी, किसी भूखे को खाना खिला दिया, किसी प्यासे को पानी पिला दिया, तो दोस्तों यूं समझ लेना यह बहुत बड़ा दान होता है, अनमोल दान होता है, और आपके जितने भी पाप है दोस्तों वह सारे पाप धुल जाएंगे। अगर आज के दिन आपने केवल किसी भी भूखे को खाना खिला दिया, प्यासे को पानी पिला दिया, किसी रोगी को दवाई दे दी, किसी रोगी को कुछ पैसे दे दिए, तो बहुत दोस्तों आपको पुण्य लगेगा, सारे पाप धुल जाएंगे। दोस्तों साथ ही आज गौशाला जाकर जो लोग चारा खिलाते हैं, कुछ लोग होते हैं जो गौशाला जाकर चारा खिलाते हैं, उनको मैं केवल एक बात कहना चाहूंगा। गौशाला में तो हजारों लोग चारा खिलाते हैं गायों को, और वहां की गायों का पेट हमेशा भरा हुआ रहता है। पुण्य तो लगेगा नहीं, क्योंकि मान लीजिए अगर आज आपका पेट भरा हुआ है, फिर भी आपको कोई मिठाई खिला रहा है या आपका कोई पेट भर रहा है, तो क्या आपको मजा आएगा? बिल्कुल नहीं आएगा। वहीं अगर आप भूखे रहेंगे और कोई अचानक से आपके लिए पकवान लेकर आ जाएगा तो आपको कितना आनंद आएगा। तो दोस्तों किसी भूखी गाय को, कोई रोड पर गाय भूखी हो तो उस भूखी गाय को आप चारा खिला दीजिए, उसको रोटी खिला दीजिए, बहुत पुण्य लगेगा। इस बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों। दोस्तों आसानी से मैंने सभी चीज समझा दिए कि क्या नहीं करना है और क्या करना है। दोस्तों अब कुछ चीजें के बारे में मैं आपको बता रहा हूं, बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा। कुत्ते का वह उपाय बताने जा रहा हूं। जी हां दोस्तों, करना क्या है बिल्कुल ध्यान से सुन लीजिए आपको। दोस्तों ग्यारह रोटी बनवा लेनी है अपने घर पर। ग्यारह रोटी आप किसी भी माता या बहन से या अपनी पत्नी से, अपनी मां से, अपनी बहन से ग्यारह रोटी बनवा ले, ग्यारह रोटी बनवा ले। और जो रोटी का आटा जब आप गूंथे, जी हां, जो रोटी का आटा जब गूंथे आप, तो उस आटे में थोड़ा सा गंगा जल अगर मिल जाए तो वह डाल दीजिएगा। दोस्तों बूंद दो बूंद भी अगर गंगा जल आपने आटा गूंथने में डाल दिया तो दोस्तों इसकी शक्ति और ज्यादा डबल हो जाएगी। तो दोस्तों यह अवश्य रूप से करिएगा। गंगा जल ना हो तो आस पड़ोस से कहीं से भी ले ले, लेकिन गंगा जल होना जरूरी है। अब आपको मैं बता दूं, गंगा जल ना हो तो कोई पवित्र नदी का जल भी चल सकता है या फिर कोई दोस्तों, जो जल हो, जो बोरिंग का जल होता है, जो सीधा जमीन से आता है वो जल होता है, तो वो भी चल जाएगा। अब आप ग्यारह रोटियां बनवा लीजिए। ग्यारह रोटी बनने के बाद आपको उन ग्यारह रोटियों को अपने घर की छत पर रख देना है। जी हां दोस्तों, अपने घर की छत के बीचों बीच उन ग्यारह रोटियों को रख दे और वहां पर बैठकर माता लक्ष्मी का, धन के देवता कुबेर देव का और साथ ही साथ भगवान विष्णु का ध्यान कर ले और आपकी जो भी मनोकामनाएं हैं उनको कह दे और पूर्ण करने का आप कार्य करिए। इसके बाद दोस्तों, आपको वह रोटियां करीब एक से दो घंटे तक अपने छत पर ही रखे रहने दे। कोशिश करिएगा कि यह उपाय एक दो घंटे रखा रहने दे रोटियां को। उसके बाद दोस्तों, आप उन रोटियों को उठा लीजिए और कुत्तों में बांट दीजिए। अगर कुत्ते रोटी ना खाए तो उनको दूध में डालकर खिलाएं। कैसे भी करके यह ग्यारह रोटियां कुत्ता अगर खा लेगा तो यकीन मानिए आपकी जिंदगी के सारे दुख दर्द मिट जाएंगे। मनचाहा जीवन साथी आपको मिलेगा। लाखों करोड़ों का कर्ज है तो वह भी उतर जाएगा। जितना पैसा आप चाहते हैं उतना पैसा मिल जाएगा, क्योंकि इस उपाय को करने की मान्यता दोस्तों कुछ इस प्रकार है। जब आप अपने द्वारा बनाई हुई रोटियों को अपने छत पर रखते हैं तो आपके छत की सारी नेगेटिव एनर्जी उस रोटियों में समाहित हो जाती है। आपके घर पर जो राहु का बुरा प्रभाव होता है, शनि की जो नेगेटिव एनर्जी होती है, जो शनि आपको परेशान कर रहे होते हैं, राहु जो आपका दोस्तों बुरा प्रभाव दे रहा होता है, उन सभी का बुरा प्रभाव उन रोटियों में समाहित हो जाता है। सारी घर की नेगेटिव एनर्जी, नकारात्मक ऊर्जा रोटियों में समाहित होकर आप कुत्तों में खिला देते हैं। तो होता क्या है कि कुत्ते नकारात्मक ऊर्जाओं को अपनी ओर समा लेते हैं, तो वह सारी नेगेटिव एनर्जी कुत्ता जब खा लेता है तो वह नष्ट हो जाती है और शनि की कृपा आना शुरू हो जाती है। राहु के शुभ प्रभाव आना शुरू हो जाते हैं। तो यह उपाय आपको जरूर से जरूर करना चाहिए। और आज के दिन दोस्तों, राहु और शनि का महाप्रभाव भी रहेगा आपके ऊपर। साथ ही बहुत पवित्र दिन भी है, तो ऐसे में माता लक्ष्मी की कृपा आना तो स्वाभाविक सी बात है। दोस्तों, तो यह उपाय जरूर से जरूर करिएगा। आइए दोस्तों, अब वीडियो में आगे बढ़े और जो भी मैं बताऊं उसे बिल्कुल ध्यान से सुने। यदि आप किसी व्यक्ति से मदद की अपेक्षा रखते हैं तो उस व्यक्ति के स्वभाव को ध्यान में रखते हुए मदद लें। मित्रों, परिवार में इस वक्त कोई मांगलिक आयोजन होने की संभावना बन रही है। आपको सकारात्मक रहने की सलाह दी जाती है। रियल एस्टेट से जुड़े लोगों को काम से संबंधित चिंता हो सकती है, तो फिलहाल काम की गति थोड़ी धीमी रहेगी। परिवार के खिलाफ जाकर निर्णय लेने से शुरुआत में पछतावा हो सकता है, लेकिन आगे चलकर आपको परिवार के लोगों का साथ मिलेगा। मित्रों, ऐसा कोई भी कदम ना उठाएं जिससे आपके और परिवार के बीच के रिश्ते कमजोर हों।
पेट से संबंधित समस्या बढ़ सकती है तो मसालेदार पदार्थों का सेवन बिल्कुल भी ना करें। वहीं मित्रों, कोई खास काम आपकी सूझबूझ से पूरा हो जाएगा। ऐसा काम जो लंबे समय से अटका हुआ था, जिसके पूरे होने के योग्य नहीं बन रहे थे, जिस काम को कर करके, प्रयास कर करके आप मित्र थक गए थे, वह काम पूरा होगा। कुछ नए अनुभव आपको मिलेंगे और आपके अंदर ऊर्जा बनी रहेगी और आत्मविश्वास भी बना रहेगा। तो मित्रों, यदि आप अपने जीवन में बहुत पैसा कमाना चाहते हैं, मित्रों समाज में वाहवाही कमाना चाहते हैं, तो रविवार के दिन तांबे का सूर्य खरीदकर घर के मंदिर में रख दें। रोजाना सुबह उस सूर्य को जल से तिलक करें और ओम सूर्याय नमः मंत्र का सात बार जाप करें। ऐसा करने से सूर्य अभिमंत्रित होना शुरू हो जाएगा और अगले रविवार वाले दिन उस सूर्य को अपने घर की पूरब की दीवार पर सात फीट ऊंचाई पर सुबह ग्यारह बजे से पहले स्थापित कर दें। मित्रों, इस उपाय को करने से आपको समाज में बहुत लाभ मिलेगा, वाहवाही मिलेगी, आप अच्छा खासा धन भी कमाने में सफल रहेंगे। तो इस उपाय को आप अवश्य आजमाएगा। मित्रों, इस वक्त के अंतराल में आपको एक एक काम बहुत सूझबूझ के साथ करना है। हड्डब्धि बिल्कुल भी ना करें। मित्रों, समय बद्धा ही शुभ है। आपको बता देते हैं कि आप जब लोगों से मेल मुलाकात करें तो आपको उचित शब्दों का मित्रों चयन करना है। साथ ही इस वक्त ग्रह स्पष्ट संकेत दे रहे हैं कि समय पूरा सकारात्मक रहेगा। तो मित्रों, हमारे गुरुजी कहते हैं कि एक व्यक्ति बनकर जीना महत्वपूर्ण नहीं है, अपितु एक व्यक्तित्व बनकर रहना अधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि मित्रों, आपका अच्छा वक्त दुनिया को बताता कि है कि आप कैसे हैं और आप बुरा वक्त फिर आपको बताता है कि यह दुनिया कैसी है। मित्रों, हमेशा जीवन में ध्यान रखिएगा कि यदि आप एक इंसान बनकर रहेंगे तो इन सभी बातों का प्रभाव आप नहीं पड़ेगा।